तो हेलो वीवर्स वेल्कम पेक टू माई न्यूव वीडियो एंड आज की वीडियो में मैं आप सब के साथ यहां पे रेडमी 12 5G स्मार्फोन को लेकर आ गया हूँ 8GB RAM N256GB ROM Variant Redmi 12 5G स्मार्फोन की है मेरे पास उससे बहले मैंने 6GB 128GB 4GB 128GB Variant को अंबोक्स करके आप लोगे साथ शेयर किया था अब फिलहाल Redmi 12 5G स्मार्फोन की 8256GB Variant जो मुन्स्टोन सिल्वर कलार में मेरे पास है इसी स्मार्फोन को यहां पर अंबोक्सिंग करके इसी रेडमी 12 5G स्मार्फोन के बारे में बताऊंगा डिवाइस में क्वालकम स्नाप्रगन 4 Gen2 मोबल प्लैरफोर्म दिया गया है 6.79 निचेस का फुल एचरी प्लास स्क्रीन है 50 क्रिस्टेल ग्लास्टर डिजेन के साथ यह स्मार्फोन और 8GB RAM 256GB ROM मुन्स्टोन सिल्वर चलिए उन्बोक्स करते हैं रेडमी 12 5G स्मार्फोन को और देखते हैं उससे बलगा इस आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं के प्लिस सब्सक्राइब करें और जैसे ही अन्बोक्स और इसी के अलवा यहां पर 22.5 वार्ट का एक छोड़ भी दिया गया है और चलिए फिलाल स्मार्फोन को देखते हैं कुछ इस तरीके से खुबसेरत लुक्सें डिजाइन के साथ रेडमी 12 5G स्मार्फोन की सिल्वर कलर जीहां बहुत ही खुबसेरत लग रहा है जो फस्ट फोन की वेच है और जो तीकने से 8.2 mm तीकने साथ यह स्मार्फोन पॉसे में फास्ट लुक फास्ट इंप्रेशन रेडमी 12 5G स्मार्फोन की आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्षन पर सुरु बताइए रेडमी 12 सेरीज में रेडमी 12 5G दो अलग अलग फोन है रेडमी 12 जो स्मार्फोन है वह 4G है डिवाइस की तरह बॉली माप इंडान बटन पावर बटन इसके साथ में फिंगर पिन इसके ना नीचे की तरफ स्पीकर गिल टाइप सी पॉर्ड मैक्रफोन देखने को भी मिल जाता है और डिवाइस की तरफ नोइस कि इंसलेशन मैक्रफोन न में अफालेवल है और डिवाइस में तीन अलग अलग फेरियंट है 4128 6128 और 8256 जिप और इसी रेडमे 12 5G स्मार्फोन में डिस्प्ले दिया गया है एक बहुत बड़ी क्वालिटी का डिस्प्ले दिया गया है पंच्छोल के साथ में 6.79 इंचेस का फुल HD प्लास स्क्रि देखनों मिल रहा है इसके लाव प्रफॉमेंस के उपर बात कुरू तो 8GB RAM है डिवाइस में 256GB ROM एडिशनल RAM भी दिया गया है 4GB यहां पर जो हमें प्रोसेसर मिलता है वो भी काफी कमाल की एक बड़िया चिपसेट काफी फास्ट चिपसेट दिया गया है Qualcomm की तरफ से Qualcomm Snapdragon 4 देखनों मिल जाता है Adreno 613 GPU दिया गया है तो ओफराल गेमिंग इन स्पीट के मामले में बहुत ही बड़ी तकड़ा डिवाइस है डिवाइस में जो फिंगर बिन स्केनर दिया गया है इसके लिए से भी इसी स्मार्फोन को आपन लोग कर पाऊंगे दोनों ही ऑप्शन एव 22.5 बोड का दिया गया है कैमरा जो है 50 प्लस 2 मेगा बिक्सल का डूइल रेर कैमरा दिया गया है और 8 मेगा बिक्सल का सेलफी कैमरा दिया गया है कुछ चलिए तस्बिर देखते है जो इसी स्मार्फोन के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक क्या है जो यहाँ पे रिसार्ट है कैम से मुझे तुखास करके बढ़िया ही कैमरा यहां पर लगा तो कैमरा संटी की स्मार्टफोन है एक भजट रेंज में आपको कैमरा बढ़िया मिलता है 50 मेगा पिक्सल अपरच़व 1.8 के साथ में प्राइमरी कैमरा है 2 मेगा बिक्सल का डेप संसर कैमरा अपरच़व 2.4 और मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा परच़व 2.0 के साथ में दिया गया है और चलिए अब बात के लिए इसी रेडमी 12 वे 5G स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में डिवाइस में तीन अलग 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 वेरियंट है इसके जो बेस वरियंट है वो आता है फोड़ जी बिरेमें 15,499 रुपी याने 15,500 तो तीन अलग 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 प्राइस रेंज के साथ से स्पेसिफिकेशन के साथ से रेडमी 12 5G बहुत ही बड़ी रिवाइस है कमाल की स्पेसिफिकेशन के साथ में इंडियन मार्केट में यह स्मार्टफोन अफालेबल है 15,500 में इतना बड़ी स्पेसिफिकेशन और 8GB 256GB मिल रहा है तो आपको यह डिवाइस कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्शन पर जरू बताइए रेड्मी 12 5G स्मार्टफोन का अन्बोक्सिंग करके इसी स्मार्टफोन के बारे में डीटेस में इस वडियो में शियर क्या है इस फ़ोन को लेकर कोई भी सवाल कोई भी सुजावा नीचे कॉमेंट करना ना बूले तो आज की वडियो के सतना है गाईस में नेक्स के सी अंदे